हेलो नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? आशा करता हूँ भाई लोग कि बहुत ही अच्छे होंगे। तो भाई लोग आज की इस वीडियो में आप लोगों का भाई ना बहुत ही बवाल तरीके से photo editing सिखाने वाला है। भाई लोग आप लोग अपने फोटो को एडिट कर करके थक चुके हैं ना, आप लोग अपने फोटो को बहुत ही मेहनत करके एडिट करते हैं, लेकिन आप लोगों का फोटो इस प्रकार से सीबी एडिटिंग नहीं हो पाता है। लेकिन दोस्तों आज इस वीडियो में ना आप लोगों का भाई कुछ ऐसा तरीका बताएगा, इतना आसान तरीका बताएगा कि आप लोग भी अपने फ़ोटो को ना दोस्तों इस प्रकार के रियल फोटो को इस प्रकार से सीबी एडिटिंग कर लोगे इतना औसम तरीके से। दोस्तों ये पूरा फुल ट्यूटोरियल पूरा पूरा तरीका बताऊंगा दोस्तों कि आप लोग भी अपने फ़ोटो को इतना औसम तरीके से सीबी एडिटिंग कैसे करोगे, इतना फुल एचडी में इतना औसम तरीके से कैसे करोगे, ये पूरा रियल तरीका बताने वाला हूँ। अगर आप लोग भी अपने फ़ोटो को एडिट कर करके थक चुके हो और आप लोग का फ़ोटो एडिट अच्छे से नहीं होता है तो आप लोग इस वीडियो को छोड़ के नहीं जाइएगा। इस वीडियो को आप लोग बस चार पाँच मिनट ध्यान से देख लीजिए। मैं सौ परसेंट गारंटी के साथ बताता हूँ दोस्तों कि आप लोग अपने फ़ोटो को फुल एचडी में इस प्रकार के रियल फ़ोटो को फुल एचडी में इस प्रकार से एडिट करना सीख जाओगे, बस इस वीडियो को देख लोगे तो। दोस्तों बिना बकचोदी के वीडियो की स्टार्ट करता हूँ, लेकिन उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि चैनल पे अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, अपना छोटा भाई समझ के मेरा सपोर्ट करो भाई, क्योंकि चैनल मेरा नया है। दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए आप लोग के सामने बिल्कुल लाइव प्रूफ इसी रियल फोटो को एडिट करके दिखाऊंगा, वो भी इस प्रकार से। तो पूरा ट्यूटोरियल बताने वाला हूँ कि मैं इस प्रकार से कैसे किया हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले अपने रियल फोटो को लेना है दोस्तों, किसी भी फोटो को जिसको एडिट करना है उस फोटो को लेना है और उस फोटो को लेने के बाद सबसे पहले क्या करना है, इसको Lightroom एप्लीकेशन के अंदर शेयर कर देना है। Lightroom ऐप में इसको भेज देना है, इसको शेयर कर देना है। मैं इसको Lightroom एप्लीकेशन में शेयर कर लेता हूँ। आप लोग Lightroom एप्लीकेशन में शेयर कर लीजिएगा। उसके बाद से जानते हैं क्या करना है आपको, कुछ नहीं करना है। आपको फोटो को Lightroom में शेयर करने के बाद आपको Lightroom एप्लीकेशन को खोल लेना है। मैं Lightroom एप्लीकेशन को खोल लेता हूँ। आप लोग जब Lightroom एप्लीकेशन में फोटो को शेयर करेंगे दोस्तों, आपका फोटो यहाँ पे मैं दिखा दे रहा हूँ, मेरा फोटो कहाँ पे आ चुका है। देखिए दोस्तों मेरा फोटो यहाँ पे आ चुका है ऑलरेडी, ठीक है। मैंने इसको शेयर किया है, मेरा Lightroom में फोटो आ गया है। अब यहाँ से मैं इस फोटो पे एक प्रीसेट पेस्ट करूँगा और दोस्तों इस फोटो पे इस वीडियो में जो प्रीसेट पेस्ट करने जा रहा हूँ वो प्रीसेट दोस्तों ये है, ये प्रीसेट है। और इस प्रीसेट का लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ, वहाँ से जाके आप लोग इस प्रीसेट को डाउनलोड कर लीजिएगा दोस्तों। और इस प्रीसेट को और अपने फ़ोटो को जिसको एडिट करना है उस फोटो को और प्रीसेट को दोनों को Lightroom एप्लीकेशन में शेयर कीजिएगा। उसके बाद से आपको अपने प्रीसेट पे आना है और प्रीसेट पे आने के बाद इस प्रीसेट को खोल लीजिएगा। खोलने के बाद आपको ऊपर कोने में थ्री डॉट दिख रहा होगा, आपको थ्री डॉट पे टच करना है और यहीं पे आपको मिलेगा कॉपी सेटिंग वाला ऑप्शन, ठीक है। आपको सिंपली कुछ करना नहीं है, इसी कॉपी सेटिंग वाले ऑप्शन पे आपको टच कर देना है। यहाँ से क्रॉप को छोड़ के बाकी सबको ब्लू मार्क कर लेना है। क्रॉप को रहने दीजिएगा, बाकी सबको ब्लू मार्क कर लीजिएगा। फिर आपको ऊपर कोने में सही वाला ऑप्शन दिखेगा, आपको इस पर टच कर देना है। आपका प्रीसेट यहाँ से कॉपी हो गया, ठीक है। अब क्या करना है दोस्तों, आपको अपने रियल फोटो पे आना है जिसको एडिट करना है। मैं अपने रियल फोटो पे टच कर देता हूँ। फिर क्या करना है आपको, अपने रियल फोटो पे आने के बाद आपको ऊपर कोने में थ्री डॉट दिख रहा होगा, आपको थ्री डॉट पे टच करना है और यहाँ से आपको बीच में एक पेस्ट सेटिंग वाला ऑप्शन दिख रहा होगा, पेस्ट सेटिंग, आपको पेस्ट सेटिंग वाले ऑप्शन पे आपको टच करना है।
एक बार। और यहाँ से दोस्तों आपका फ़ोटो वन क्लिक में कुछ इस प्रकार से एडिट हो जाएगा, बिल्कुल लाइव प्रूफ सौ परसेंट गारंटी के साथ। देखिए पहले फ़ोटो कैसा था, ऐसा था, और वन क्लिक में कैसा एडिट हो गया, ऐसा एडिट हो गया। दोस्तों अभी इस फ़ोटो में जो प्रीसेट यूज़ किया हूँ उस प्रीसेट का लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, वहाँ से जाके आप लोग इस प्रीसेट को डाउनलोड कर लीजिएगा। दोस्तों इतना काम करने के बाद मेरे स्कूटी का लाइट, मेरा जो गाड़ी है, गाड़ी का कलर मतलब सिचुएशन कलर का माइनस हो गया है। तो कलर को, गाड़ी के सिचुएशन कलर सही करने के लिए आपको यहाँ पे कलर्स वाले ऑप्शन पे आपको टच करना है, कलर वाले ऑप्शन पे टच करना है और आपको ऊपर कोने में मिक्स वाला ऑप्शन दिख रहा होगा, आपको मिक्स वाले ऑप्शन पे आपको टच कर देना है। और यहाँ से मैं अपने नीला स्कूटी को ऐसे यहाँ से इसके सिचुएशन को बढ़ा लेता हूँ और मेरा स्कूटी नीला हो जाएगा यहाँ से, ठीक है। तो यहाँ से आप लोग अपनी स्कूटी का, अपने गाड़ी का कलर मैनेज कर सकते हैं, अपने कपड़े का कलर मैनेज कर सकते हैं, यहाँ से अपने बैकग्राउंड का कलर मैनेज कर सकते हैं। दोस्तों तो यहाँ से आप लोग मिक्स पे टच कीजिएगा, कलर पे टच कीजिएगा, फिर मिक्स पे टच कीजिएगा और यहाँ से आप लोग अपने कलर को एडजस्ट कर लीजिएगा इस तरह। और एडजस्ट नहीं भी करेंगे तो भी चलेगा। आप लोग अपने फोटो प्रीसेट पेस्ट कीजिए, प्रीसेट पेस्ट करने के बाद आपका आधा एडिटिंग तो समझो हो ही गया। उसके बाद से आपको ऊपर कोने में सेव वाले ऑप्शन पे टच करना है और यहाँ पे सेव टू कॉपी पे टच कर देना है और ये फोटो सीधा आपके गैलरी में सेव हो जाएगा बिना किसी दिक्कत के, बिना किसी परेशानी के, ठीक है। अब यहाँ से अगला स्टेप बता रहा हूँ, अगला स्टेप क्या करना है, एकदम आसान तरीका, ठीक है। यहाँ से आपको एक दो सेकंड वेट करना पड़ेगा दोस्तों, यहाँ से आपका फोटो सीधा आपकी गैलरी में सेव हो जाएगा। तो मैं यहाँ पे एक दो सेकंड वेट कर लेता हूँ। तो आप लोग भी बस सेम टू सेम यही प्रोसेस करिएगा। प्रीसेट पेस्ट करने के बाद, प्रीसेट डालने के बाद अपने फोटो फोटो को अपने डाउनलोड कर लेना है। देखिए मेरा एरियल फोटो ये था और मैंने अपने फोटो प्रीसेट पेस्ट किया, मेरा फोटो ऐसा एडिट हो चुका है। और इस, इस फोटो क्या करना है, अब अपने फ़ोन के डाटा को ऑन कर लेना है। अब मेरा काम देखिए, मैं जो जो तरीका बता रहा हूँ बस आपको वही तरीका फॉलो करना है। आप लोग भी अपने फ़ोटो को इस तरह सीबी एडिटिंग कर लोगे, बस आप लोग मेरे तरीके को फॉलो कीजिए, ठीक है। अपने फोटो प्रीसेट पेस्ट कर लीजिएगा। प्रीसेट पेस्ट करने के बाद दोस्तों इस फोटो को क्या कीजिएगा, सबसे पहले आ, मतलब दूसरी बार, सबसे पहले तो Lightroom में शेयर किया, दूसरी बार शेयर करेंगे फोटो रूम में। क्या करने के लिए, इसके बैकग्राउंड को रिमूव करने के लिए। तो मैं अपने प्रीसेट पेस्ट फोटो को फोटो रूम एप्लीकेशन में शेयर करता हूँ, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे शेयर करने से मेरे फोटो का बैकग्राउंड वन क्लिक में रिमूव हो जाएगा। यहाँ से कुछ करना ही नहीं पड़ेगा दोस्तों, बस आप अपने फोटो को फोटो रूम एप्लीकेशन में शेयर करेंगे और यहाँ से आपके फोटो का बैकग्राउंड अपने आप रिमूव हो जाएगा वन क्लिक में। तो यहाँ से दोस्तों मेरा नेट थोड़ा थोड़ा स्लो चल रहा है, तो यहाँ से एक दो सेकंड वेट कर लेता हूँ, मेरे फोटो का बैकग्राउंड अभी अपने आप रिमूव हो जाएगा। दोस्तों यहाँ से देखिए आपको कुछ करना ही नहीं है, यहाँ से आपकी फ़ोटो का बैकग्राउंड अपने आप रिमूव हो जाएगा, कुछ नहीं करना है। यहाँ से आपको टिक टाक कुछ करना ही नहीं है। आप लोग अपने फ़ोटो को, जिस फोटो को प्रीसेट पेस्ट किए, जिस फोटो पे, उस फोटो को फोटो रूम में शेयर करेंगे और आप लोगों का फोटो का बैकग्राउंड अपने आप रिमूव हो जाएगा। उसके बाद क्या करना है आपको, यहाँ पे बीच में एक ट्रांसपेरेंट वाला ऑप्शन दिख रहा है, आपको ट्रांसपेरेंट वाले ऑप्शन पे आपको टच कर देना है, ठीक है। और आपको क्या करना है, ऊपर कोने में शेयर वाला ऑप्शन दिख रहा होगा, आपको शेयर वाले ऑप्शन पे टच करना है। और दोस्तों क्या करना है आपको, यहाँ से सेव टू गैलरी वाला ऑप्शन दिख रहा है ना, आपको इस पर टच कर देना है और ये आपका बैकग्राउंड रिमूव होकर ये फोटो सीधा आपके गैलरी में सेव हो गया है।
अब यहाँ से काट के आते हैं सीधा बाइक अपने गैलरी पे। अब तीसरी बार, एक बार क्या हुआ, इस फोटो को मैंने Lightroom में शेयर किया, प्रीसेट पेस्ट किया। दूसरा काम क्या किया, दूसरा काम इसको फोटो में शेयर करके इसको क्या किया मैंने, इसका बैकग्राउंड रिमूव कर लिया। वो दोस्तों मेरा आ चुका है यहाँ पे, देखिए मेरा फोटो बैकग्राउंड रिमूव हो चुका है, यहाँ पे आ चुका है, ठीक है। अब तीसरा काम क्या करना है, तीसरा काम ये करना है कि दोस्तों आपका, आप जिस फोटो प्रीसेट पेस्ट किए हैं इसी फोटो पे तीसरा काम क्या करना है, इस फोटो क्या करना है, picsart एप्लीकेशन में शेयर करना है। तीसरी बार, पहली बार Lightroom में, दूसरी बार फोटो में, तीसरी बार picsart में शेयर करना है। आप लोग इस तरह सीखिएगा, बहुत आसान तरीका बता रहा हूँ दोस्तों। आप लोग तीसरा बार जब picsart में शेयर करेंगे तो क्या होगा, यहाँ से आपका फोटो इस प्रकार से खुल के आ जाएगा। तो यहाँ से क्या करना है आपको, आपको जानते हैं क्या करना है, यहाँ से आपको अपने बैकग्राउंड एक ऐड करना है। सीबी करने के लिए आप लोग यहाँ से अपने एक बैकग्राउंड ऐड कीजिएगा। और दोस्तों इस फोटो में जो बैकग्राउंड मैं ऐड करूँगा ना, उस, उस बैकग्राउंड का लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से जाके आप लोग उस बैकग्राउंड को डाउनलोड कर लीजिएगा। तो दोस्तों यहाँ से आप लोग क्या कीजिएगा, ऐड फोटो पे आप लोग टच कीजिएगा। तो दोस्तों ऐड फोटो पे टच कर लेते हैं। सिंपली आपको कुछ नहीं करना है, आपको बस मेरे स्टेप को फॉलो करना है। यहाँ से दोस्तों मैं एक बैकग्राउंड को यूज़ करूँगा, क्योंकि CB Photo Editing करने के लिए बैकग्राउंड अगर अलग से जोड़ लो तो बहुत आसान तरीके से बहुत जल्दी हो जाता है। और दोस्तों मैं यहाँ से एक बैकग्राउंड यूज़ कर रहा हूँ, और जो बैकग्राउंड मैं यूज़ कर रहा हूँ ना दोस्तों, इस बैकग्राउंड का लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप लोग वहाँ से जाके इस बैकग्राउंड को भी डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। बाकी आप लोग इस प्रकार के बैकग्राउंड को पिंटरेस्ट डाउनलोड कर सकते हैं और गूगल पे जाके background png लिख के सर्च करेंगे तो वहाँ से आपको बहुत सारा बैकग्राउंड मिल जाएगा, वहाँ से बैकग्राउंड डाउनलोड कर सकते हैं। और जो बैकग्राउंड मैं यूज़ कर रहा हूँ ना, इस बैकग्राउंड का लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, वहाँ से जाके आप लोग इस बैकग्राउंड को डाउनलोड कर लीजिएगा। आपको सिंपली कुछ नहीं करना है, ऐड फोटो पे टच करना है और यहाँ से अपने बैकग्राउंड को सिलेक्ट कर लेना है। और बैकग्राउंड को चूज करने के बाद आपको ऊपर कोने में ऐड वाला ऑप्शन दिख रहा होगा, आपको ऐड वाले ऑप्शन पे आपको टच करना है। ऐड वाले ऑप्शन जब टच करेंगे दोस्तों तो कुछ हो आपके सामने आपका बैकग्राउंड इस प्रकार से शो करने लगेगा। तो क्या करना है आपको, कुछ नहीं करना है, अपने बैकग्राउंड को जूम करके ऐसे बड़ा करना है। और नीचे दोस्तों क्या करना है ना, आपको ऐसे जूम करके बड़ा करके ऊपर ऐसे एडजस्ट कर लेने से लगा लेना है। नीचे अपने सड़क के बता दे रहा हूँ मैं अच्छे से, अपने जूते और सड़क को और गाड़ी के पहिए को थोड़ा थोड़ा छोड़ना है, ठीक है, पूरा नहीं छोड़ना है, थोड़ा थोड़ा छोड़ना है। मेरे स्टेप को बिल्कुल ध्यान से देखिएगा इस प्रकार से। और जानते क्या कीजिएगा, इस, इस तरह अपने बैकग्राउंड को जूम करके ऐसे बैठा लीजिएगा और अपने जूते को और गाड़ी के पहिए को थोड़ा थोड़ा छोड़िएगा। फिर क्या करना है आपको, ऊपर इरेज वाले ऑप्शन पे, रबड़ वाले ऑप्शन पे टच करना है और ये सड़क पे जो मतलब जो सड़क पे ये जो बैकग्राउंड आ गया था ना, इस बैकग्राउंड को सड़क पर से इरेज कर देना है, सड़क पे इसको नहीं रखना है। क्या करना है, इसको सड़क पर से इरेज कर देना है। आप लोग मेरे स्टेप को बहुत ही ध्यान से देखिएगा, बहुत ही सरल तरीका बता रहा है दोस्तों CB Photo Editing का। CB Photo Editing का ऐसा वीडियो आपको पूरे यूट्यूब पर कहीं नहीं मिलेगा। आपको अपने सड़क को छोड़ के दोस्तों क्या करना है, अपने सड़क को छोड़ के बाकी ऐसे मतलब नीचे सड़क, सड़क के जो ऊपर जो बैकग्राउंड पड़ा था ना, उसको इरेज करके मिटा देना है। मिटाने के बाद जानते क्या करना है आपको, ऊपर सही वाले ऑप्शन पे टच कर देना है, दो बार टच कर देना है। यहाँ से क्या हो गया, आपके फोटो का बैकग्राउंड एडिट हो गया। मेरा अपने मेरे फोटो का बैकग्राउंड एडिट हो गया एकदम ऑसम तरीके से, बिल्कुल लाइव प्रूफ सौ परसेंट गारंटी के साथ, कुछ नहीं करना है। यहाँ से दोस्तों पहले आपका फोटो कैसा था, ऐसा था, मैं दिखा दे रहा हूँ।
पहले आपका फोटो कैसा दिखा दे रहा हूँ। पहले आपका फोटो ऐसा था और इस पर मैंने अपने बैकग्राउंड ऐड किया और बैकग्राउंड ऐड करने के बाद मेरा फोटो कुछ इस प्रकार से मेरा फोटो का बैकग्राउंड ऐड हो चुका है, एडिट हो चुका है। अब अगला स्टेप क्या करना है, अब अगला स्टेप ध्यान से देखिए। अब क्या करना है, फिर से आपको ऐसे बगल में स्क्रॉल करना है, बगल में स्क्रॉल करना है और यहीं पे एक मिल जाएगा ऑप्शन आपको ऐड फोटो वाला। क्या ऑप्शन मिल जाएगा, ऐड फोटो वाला ऑप्शन मिल जाएगा। तो सिंपली आपको कुछ नहीं करना है, आपको इसी ऐड फोटो वाले ऑप्शन पे आपको टच करना है। और यहाँ से दोस्तों जानते हैं, जिस फोटो का बैकग्राउंड रिमूव किए थे फोटो में शेयर करके, जिस फोटो का बैकग्राउंड काटे थे उस फोटो के यहाँ सिंपली सिलेक्ट कर लेना है, उस फोटो को टच करके ऐड कर लेना है। आपको ऊपर ऐड वाले ऑप्शन पे टच करना है और आपके फोटो के सामने, आपके बैकग्राउंड के सामने आपका फोटो इस प्रकार से ऐड हो जाएगा, आपके सामने आ जाएगा। यहाँ से आपको गलतियाँ नहीं करनी है, आपको यहाँ से ध्यान से काम करना है। यहाँ से दो उंगली नहीं लगाना है, एक उंगली से यहाँ पे नीचे कोने में तीर वाला ऑप्शन दिख रहा होगा एक, आपको इसी तीर पे एक उंगली रखना है, उसको सीधा ऐसे नीचे खींचेंगे ना तो ये अपने आप इस तरह फुल तरी फुल मतलब अच्छे से पूरा फुल बैकग्राउंड में बैठ जाएगा। दो उंगली मत लगाइएगा, एक उंगली से तीर पे रख के जब नीचे खींचेंगे ना तो आपके सामने इस प्रकार से बैठ जाएगा। फिर क्या करना है आपको, इरेज वाले ऑप्शन पे आपको टच करना है, फिर से रबड़ वाले ऑप्शन पे टच करना है और ये जो फोटो रूम का लोगो है ना इसको ऐसे मिटा लेना है, जैसे मैं मिटा रहा हूँ। एकदम सही और सरल तरीका बता रहा हूँ दोस्तों। आप लोग क्या कीजिएगा, इस तरह इस तरह क्या कीजिएगा, अपने फोटो रूम के लोगों को मिटा लीजिएगा। मिटाने के बाद आपको सही वाले ऑप्शन पे टच कर देना है, दो बार सही वाले ऑप्शन पे टच कर देना है। अब आप लोग खुद लाइव प्रूफ देख लीजिए, पहले आपका फोटो कैसा था, ऐसा था। अब आपके फोटो का बैकग्राउंड चेंज हो चुका है, आपका फोटो बिल्कुल सीवी तरीके से लग रहा है, एकदम खतरनाक तरीका। देखिए कितना मेरा खतरनाक फोटो लग रहा है। अब यहाँ से मैं एक आध png ऐड कर लेता हूँ। png ऐड करने के लिए क्या करना है आपको, फिर से आपको कुछ नहीं करना है, ऐड फोटो वाले ऑप्शन पे क्या करना है, आपको फिर से टच करना है। और ऐड फोटो पे टच करने के बाद यहाँ से मैं एक, एक दो लाइट वाली png ले लेता हूँ। और दोस्तों फिर एक बात बता दे रहा हूँ कि इसमें जो लाइट वाला png मैं यूज कर रहा हूँ ना, इस लाइट वाले png का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ जाके आप लोग इस लाइट वाले png को डाउनलोड कर लीजिएगा। दोस्तों यहाँ से मैं लाइट वाला png ले लेता हूँ और इसको ऐड वाले ऑप्शन पे टच कर देता हूँ। यहाँ से मेरा लाइट वाला png मेरे सामने आ गया। इसको नीचे ऐसे बगल में स्क्रॉल करना है, बगल में स्क्रॉल करना है और यहाँ पे एक मिलेगा ब्लेंड वाला ऑप्शन, आपको इसी ब्लेंड वाले ऑप्शन पे टच करना है और इसकी सेटिंग आएगी नॉर्मल स्क्रीन मल्टीप्लाई, तो इसको नॉर्मल जगह पे इसको स्क्रीन कर दीजिएगा। स्क्रीन करेंगे तो आपका png इस प्रकार से फ्री हो जाएगा। एक png को क्या करना है, ऐसे उठा के एक साइड में यहाँ पे ऐसे लगा देना है एक png को। फिर इसी का एक डुप्लीकेट निकाल लेना है। डुप्लीकेट निकालने के लिए यहाँ पे डबल बॉक्स पे टच करना है और यहाँ पे डुप्लीकेट पे टच कर देना है। एक डुप्लीकेट निकल गया। अब इसको उठा क्या करना है, ऐसे अपने गाड़ी के लाइट पे लगा देना है। मेरे गाड़ी का लाइट जल गया। अब एक, एक काम और कर लेना है, फिर से आपको डुप्लीकेट पे टच करना है, एक और लेयर निकल जाएगा। अब इस लेयर को उठा के एक यहाँ पे लगा लेते हैं। मतलब जहाँ जहाँ आपको लाइट लगाने का मन करेगा ना, ऊपर नीचे आगे पीछे नीचे पीछे, आप लोग इस तरह अपने गाड़ी में अपने फोटो में अपने फोटो के बैकग्राउंड में क्या कीजिएगा, लाइट वाला png लगा लीजिएगा, ऐड कर लीजिएगा। अब देखिए मेरा फोटो इतना ऑसम तरीके से एडिट हो चुका है। इसको अब सही वाले ऑप्शन पे टच करके इसको डन कर लेते हैं। अब देखिए आपका फोटो कितना ऑसम तरीके से बिल्कुल सीबी एडिटिंग हो चुका है।
अब क्या करना है, इसको सेव करने के लिए आपको ऊपर कोने में सेव वाला ऑप्शन मिलेगा, आपको सेव वाले ऑप्शन पे आपको टच करना है और ये फोटो सीधा आपकी गैलरी में सेव हो जाएगा। मैं दिखा दे रहा हूँ बिल्कुल लाइव प्रूफ दोस्तों। क्या करना है दोस्तों, आपको अपनी गैलरी पे जाना है। गैलरी पे आने के बाद आपका फोटो देखिए यहाँ पे एडिट होके आ चुका है। अब मेरा अगला स्टेप क्या होगा, अगला स्टेप क्या होना चाहिए दोस्तों, मैं बता दे रहा हूँ कि इस फोटो क्या कीजिएगा, रिमनी एप्लीकेशन में शेयर करके रिमनी मार लीजिएगा, आपका फोटो फुल एचडी में हो जाएगा। हल्का हल्का ब्लर हो चुका है क्योंकि बहुत सारा काम करना पड़ता है, एडिट करना पड़ता है, थोड़ा ब्लर हो जाता है, तो इसको एचडी करने के लिए रिमनी मार लीजिएगा। मैं पूरा वीडियो फेस स्मूथ फेस गोरा नहीं बताने वाला हूँ दोस्तों, क्योंकि वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो चुका है। तो इसके लिए जानते हैं आप लोग क्या करना है, रिमनी मार के आप लोग फेस को स्मूथ और गोरा कर लीजिएगा। अगर फेस को स्मूथ गोरा करना नहीं आता है तो मेरे चैनल पर बहुत सारा फेस स्मूथ गोरा का वीडियो पड़ा है, वहाँ जाके आप लोग सीख लीजिएगा और अपने फो-, फोटो को फुल एचडी में करके स्मूथ और गोरा कर लीजिएगा, आपका फोटो इस तरह तैयार हो जाएगा। तो दोस्तों अगर ये वीडियो पसंद आए हो तो वीडियो को लाइक करो, कमेंट करो, दबा के शेयर करो। चैनल पर नए हो तो चैनल के साथ जुड़े रहो। दिल से धन्यवाद।